2023 में आने वाले तीन ऐसे बड़े फ़िल्म जो फ़िल्म मेकर से लेकर ऑडियंस तक को पता है कि ये ब्लॉकबस्टर जाने वाली है। और इन तीनों ही फ़िल्म को 15 अगस्त के दिन रिलीज़ किया जाना था, जो इन तीनों ही फ़िल्म के रिलीज़ डेट को लेकर अभी तक कंफ्यूजन बना हुआ है। लिस्ट के पहले नंबर पर आता है टाइगर थ्री, जो स्पाई यूनिवर्स का पार्ट है और इसीलिए पठान के बाद ईद के दिन इस फ़िल्म को रिलीज़ किया जाना था। लेकिन टाइगर थ्री का पूरा काम कंप्लीट न होने के कारण फ़िल्म को पोस्टपोन करके पंद्रह अगस्त रख दिया गया। और फ़िलहाल ईद के दिन सलमान खान का एक और फ़िल्म, किसी का भाई किसी की जान को रिलीज़ किया जा रहा है। लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह आ गई कि रणबीर कपूर का एनिमल फ़िल्म को भी 15 अगस्त के दिन ही रिलीज़ किया जाना था और उसी दिन सनी देओल का गदर टू the कथा कंटिन्यूस भी रिलीज़ होना था। लेकिन सवाल अब ये उठता है कि एक ही दिन में तीनों फ़िल्म को रिलीज़ कैसे किया जा सकता है। इस बीच सलमान खान कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और इसीलिए टाइगर थ्री को इस भीड़ से अलग कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, टाइगर थ्री को एक और बार पोस्टपोन कर दिया गया है, जो कि नवंबर मंथ में रिलीज़ होना है, लेकिन अभी तक इसका कोई रिलीज़ डेट फिक्स नहीं हुआ है, क्योंकि भाईजान ने इस बार ठान लिया है कि पठान का तो भाई रिकॉर्ड तोड़ना है और इसीलिए इसका डेट अभी तक दो बार चेंज हो चुकी है। खैर, टाइगर थ्री पठान का रिकॉर्ड तोड़ पाएगा कि नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। और अब बात कर लेते हैं गदर टू और एनिमल का, जो कि पंद्रह अगस्त के दिन ही दोनों ही फ़िल्म को रिलीज़ किया जाने वाला है। आपको बता दें कि दोनों ही फ़िल्म का अभी तक सिर्फ़ पोस्टर ही रिलीज़ किया गया है और मात्र सिर्फ़ पोस्टर से ही दोनों ही फ़िल्म को लेकर लोगों के बीच में गजब का माहौल क्रिएट हो चुका है। बहुतों को लग रहा होगा कि गदर टू के सामने एनिमल ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएगी, लेकिन मैं कह रहा हूँ, देखना जिस दिन इस फ़िल्म का ट्रेलर या फिर टीजर को रिलीज़ किया जाएगा, उस दिन ये फ़िल्म भी लोगों के बीच में कैसे अपना एक छाप छोड़ती है और आप मजबूर हो जाओगे इस फ़िल्म को थिएटर हॉल में जाके देखने के लिए। और दूसरी ओर अगर गदर टू का बात करें तो उन्होंने तो भाई साहब 2001 में ही आग लगा दिया था। जरा सोचो 2023 में क्या होने वाला है। मतलब गदर टू तो भाई साहब इस बार अलग ही लेवल का गदर मचाने वाली है। लेकिन जिस तरह 2001 में गदर को लगान के साथ टकराना पड़ा था, वैसे ही कुछ इस बार भी होते हुए दिख रहा है। और इसीलिए इन दोनों में से किसी एक फ़िल्म को 11 अगस्त और दूसरे फ़िल्म को 15 अगस्त के दिन रिलीज़ किया जाएगा। उम्मीद लगाया जा रहा है कि गदर टू को 11 अगस्त के दिन रिलीज़ किया जाएगा, लेकिन अभी भी कुछ कहना मुश्किल है, क्योंकि जब तक इन दोनों ही फ़िल्म का ट्रेलर नहीं आ जाता है तब तक कुछ भी हो सकता है। अब देखना यह है कि गदर टू के सामने एनिमल टिक पाती है कि नहीं, या फिर दोनों ही फ़िल्म एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित होगी। जिस तरह गदर और लगान दोनों ही फ़िल्म ब्लॉकबस्टर हुई थी, वैसे आप इन दोनों ही फ़िल्म में से किस फ़िल्म को थिएटर हॉल में जाकर देखने वाले हो, कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसे ही बॉलीवुड से जुड़े खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं और एक वीडियो में।